फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं worksheet number 18 के बारे में, जो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की है, class 8 की है। बच्चों आज की डेट क्या है, 24/9/2021 है। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस worksheet को शुरू करने से पहले बच्चों मैं आप सभी को बता दूं कि लास्ट वीक के जो विनर्स हैं उनका जो गिफ्ट है वो बच्चों थर्सडे तक के अंत तक पहुँच जाएगा। इसके पहले के जो विनर्स रहे हैं उन सभी को भी क्या है गिफ्ट मिल चुका है और उन्होंने Unboxing video हमें दी थी जिसे हमने पब्लिश किया हुआ है। यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके क्या है उस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हो। तो चलिए बच्चों देखते हैं आगे क्या दिया गया। आगे दिया गया है वर्गमूल और उसके क्या है प्रतिरूप। चलो देखते हैं इसमें क्या दिया गया। इसमें दिया गया है आज प्रिया ने रिया को एक किस्सा सुना रही थी कि कल जब पापा प्लाट पर जो है प्लाट खरीदने के लिए प्रॉपर्टी डीलर के पास गए तो उसने तो उसे भी साथ ले गए और डीलर ने पापा से पूछा कि आपको कितने क्षेत्रफल का ज़मीन चाहिए। तो पापा ने कहा कि मुझे जो है 45 गुणे 45 फीट का जो है एक ज़मीन चाहिए, जो कुल कितने फीट की होनी चाहिए, जिसका कुल जो है एरिया कितना होना चाहिए, तो जिसका कुल एरिया होना चाहिए बच्चों 20 गुणे 25 फीट, ठीक है, वर्ग का होना चाहिए। तो आगे क्या हुआ, डीलर ने कहा भाई साहब मैं आपको एक प्लाट दिखाऊंगा जो कि इतना ही है जितना आपको चाहिए, बस उसकी लंबाई 45 से एक ज़्यादा 46 है, ठीक है, एक ज़्यादा है यानी 46 है, और चौड़ाई जो है 45 से एक कम है, अर्थात कहने का मतलब उसका था कि 44 है। तो हो गई यही 45 गुणे 45। तभी मेरे दिमाग में सूझा कि और मैंने पापा से कहा नहीं पापा यह एक फीट वर्ग ज़मीन क्या है कम दे रहा है। तो फिर क्या हुआ, तब पापा ने 46 फीट गुणे 44 फीट का हिसाब लगाया तो पाया कि क्या है बीस दो हज़ार चौबीस फीट वर्ग फीट की बनेगा, ठीक है। तो पापा ने कहा सही कह रही हो तुम, ये तो इतनी जल्दी कैसे लगा लिया। तो मैंने पापा को बताया कि मैंने गुणा नहीं बल्कि क्या है 2025 में से एक घटाकर सही उत्तर बता दिया। ध्यान से देखो और समझो कि इस तरीके से एक वर्ग फीट के ज़्यादा कैसे ले पैसे लेता, ठीक है। तो क्या है आपको क्या है ध्यान से देखो कि रिया और समझो कि इस तरीके से डीलर एक फीट के ज़्यादा पैसे कैसे लेता। तो बच्चों आपको दिखेगा कि पापा की गणना का तरीका क्या था, 45 फीट गुणे 45 क्या था 2025 वर्ग फीट था। पहली स्थिति ये थी। दूसरी स्थिति में क्या हुआ, डीलर ने जो बताया कि 46 गुणे चौबीस चौवालीस, तो इसमें क्या हुआ 600, इसमें क्या हुआ बेटा आपका, इसमें आपका हुआ जाके ये कि आप जो है 2024 फीट ही ज़मीन पा रहे थे। तो दूसरी स्थिति में क्या है एक वर्ग फीट क्या था कम था। अगर हम यही काम क्या है जो आपका है यही काम किससे करें बेटा, बाजीय व्यंजकों के अनुसार करें, यानी कि बीजीय व्यंजकों के अनुसार करें, तो उससे पता चलेगा 45 गुणे 45 कितना होता है, 2025 फीट होता है। पहली स्थिति तो वैसी ही रहेगी, पर एक चीज़ यहाँ से हमें पता चलेगी ए प्लस वन और ए माइनस वन क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, यानी ए स्क्वायर सॉरी माइनस वन का स्क्वायर होता है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि ए प्लस बी, ठीक है, और ए माइनस बी, आपने ये फॉर्मूला बच्चों पढ़ा होगा, याद करो, ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर होता है, ठीक है। इस फॉर्मूले को बच्चों ने आपने क्या है पढ़ा होगा, ठीक है। तो उसी फॉर्मूले के आधार पर इन्होंने ये फॉर्मूला बनाया है, हम उसी फॉर्मूले को याद रखते हुए सारे प्रश्न करने का प्रयास करेंगे। तो 45 फीट गुणे 44 फीट कितना हुआ, 46 फीट गुणे 44 फीट क्या हुआ, 45 माइनस एक यानी कि 25, यानी 2025 माइनस एक यानी 2024 फीट का वर्ग हो गया। आगे देखते हैं क्या बोला गया। यहाँ पर बताया गया सूत्र और नियम दो क्रमगत सम या विषम संख्याओं के क्षेत्रफल को जानने के लिए होती है, यानी दो क्रमगत सम संख्या या विषम संख्या के क्षेत्रफल को जानने के लिए होती है। हम उन संख्याओं के मध्य के वर्ग को क्या करते हैं, मध्य के वर्ग से इसको घटाते हैं या फिर बढ़ाते हैं। आगे देखिए क्या बोला गया, आओ कुछ अन्य प्रश्नों को हल करें। तो बच्चों मैं सारे प्रश्न अभी पढ़ लेता हूं और एक साथ इनका क्या आपको हल दिखा दूंगा। जैसे पहला क्या है, उन्नीस सौ निन्यानबे दो गुणे दो हज़ार एक। दूसरा प्रश्न क्या है, चौबीस गुणे छब्बीस। तीसरा क्या है, छियानबे गुणे अट्ठानबे। चौथा प्रश्न क्या है, तीन सौ बाईस गुणे तीन सौ चौबीस बटे में तीन सौ तेईस का स्क्वायर माइनस एक। पांचवा क्या है, तीन छः सौ पाँच माइनस स्क्वायर माइनस एक छः सौ और अपॉन में छः सौ छः। और चौथा क्या है, इकहत्तर गुणे तिहत्तर। तो बच्चों इन सभी प्रश्नों का हल क्या है एक साथ चलिए हम देखते हैं, ठीक है। आप एक एक कर कर इनको नोट करते चलिएगा। तो बच्चों आप सभी को पहला प्रश्न दिख, क्या दिखेगा, उन्नीस सौ निन्यानबे गुणे दो हज़ार एक। तो इसमें से क्या करोगे, 2000 में से एक माइनस करोगे, 2000 में एक प्लस करोगे, ए माइनस बी और ए प्लस बी का फॉर्मूला बनेगा जो A square minus B square बन जाएगा, ठीक है, जो अभी मैंने आपको समझाया। आप बी की जगह वन भी लिख सकते हो अगर आप चाहो, जरूरी नहीं है कि आप बी लिखो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, वन लिखो चाहे बी लिखो, बात वही होती है बेटा, ठीक है। मैंने आपको बताया कि ये जो माइनस वन और प्लस वन वाला कॉन्सेप्ट जो निकला है ये यहीं से निकला है और मैं बेसिक से ही आपको क्या है हमेशा सिखाऊंगा, A minus B A plus B का, ठीक है, ये फॉर्मूला है, सी से ये क्या है A square minus B square बना है। अब बी की जगह ये लोग वन मान लेते हैं तो वही क्या हो गया, यहाँ पर वन आ जाता है। तो बेटा आप जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो, पर ये क्या है बिल्कुल सटीक और सही तरीका है, आपके टीचर भी इसी को देखना क्या बोलेंगे करने के लिए। तो 2000 के स्क्वायर में से एक के स्क्वायर को माइनस कर देंगे तो 2000 का स्क्वायर में से यानी 2000 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 40 लाख हो जाएगा। 40 लाख में से एक माइनस करेंगे तो आएगा thirty nine lakhs ninety nine thousand nine hundred ninety nine, क्या हो जाएगा इसका उत्तर हो जाएगा बच्चों। चलो अगला प्रश्न देखते हैं क्या अगला दिया गया चौबीस गुणे छब्बीस, यानी पच्चीस में से एक को माइनस कर दो, पच्चीस में एक को बेटा जोड़ दो तो A square A minus B और ए प्लस बी बन जाएगा, A square minus B square यहाँ से बनेगा, जो क्या हो जाएगा पच्चीस का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर बनाएगा, यानी छः सौ पच्चीस माइनस एक यानी छः सौ चौबीस। दूसरे प्रश्न का यह हल हो जाएगा, इसे भी आप क्या कर लोगे लिख लोगे। तीसरा प्रश्न क्या है, छियानबे गुणे अट्ठानबे, छियानबे और अट्ठानबे के बीच का नंबर क्या आता है बेटा सत्तानबे आता है। बीच में कौन सा नंबर आता है सत्तानबे माइनस एक कर दो, सत्तानबे प्लस एक कर दो बेटा, ठीक है, दोनों के बीच के नंबर को हम लेते हैं तो a माइनस बी और a प्लस बी बन जाएगा, जो a square minus b square बनेगा। फिर क्या हो जाएगा, सत्तानबे का स्क्वायर माइनस एक, यानी कि सत्तानबे का स्क्वायर होता है बेटा चौरानबे नौ, चौरानबे सौ नौ माइनस एक यानी चौरानबे सौ आठ आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार का हल क्या होगा, लिखोगे तीन सौ बाईस गुणे तीन सौ तेईस, तीन सौ बाईस गुणे तीन सौ चौबीस बटे में तीन सौ तेईस का स्क्वायर माइनस एक, यानी A square minus B square का फॉर्मूला लगाएंगे, A plus B A minus B हो जाएगा तीन सौ बाईस गुणे तीन सौ चौबीस हो जाएगा तीन सौ तेईस या माइनस एक, तीन सौ तेईस प्लस एक करोगे बेटा आप इसमें, और जैसे ही करोगे तो आपका आ जाएगा तीन सौ बाईस से तीन सौ बाईस काटोगे, तीन सौ चौबीस से फिर तीन सौ चौबीस बटे में एक बटे एक आ जाएगा। चलो प्रश्न नंबर पाँच क्या है, प्रश्न नंबर पाँच है छः सौ पाँच का स्क्वायर माइनस एक यानी छः सौ छः नीचे अपॉन में दिया गया है, ठीक है। तो 605 का स्क्वायर माइनस एक मतलब क्या है, A square minus B square का। देखिए किस वजह से मैंने आपको बताया था, इसी वजह से बताया था कि A square minus B square से भी हमारा बहुत फ़ायदा होना है। तो A square minus B square A plus B A minus B बनाएगा, तो 605 माइनस एक छः सौ छः प्लस एक हो जाएगा, अपॉन में छः सौ छः है तो छः सौ छः बटे में छः सौ छः काटेगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, छः सौ चार बच्चों बच जाएगा, तो छः सौ चार बचेगा तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा छः सौ चार। इसके बाद क्या है प्रश्न नंबर आपका बच्चों जो पाँच हो गया है, प्रश्न नंबर छः का हल देखिए, प्रश्न नंबर छः का हल क्या हो जाएगा बच्चों, इकहत्तर गुणे तिहत्तर करेंगे तो इकहत्तर यानी बहत्तर माइनस एक, बहत्तर प्लस एक लिख सकते हैं, ए माइनस बी और ए प्लस बी होता है A square minus B square, यानी बहत्तर स्क्वायर माइनस एक कर देंगे तो बहत्तर का स्क्वायर होता है इक्यावन सौ चौरासी माइनस एक करेंगे फिर क्या हो जाएगा इक्यावन सौ तिरासी हो जाएगा। चलो आगे देखते हैं आपकी worksheet में क्या दिया है। तो बच्चों आगे आपकी कार्यपत्रिका क्या होती है यहीं पर समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद बच्चों।